हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और इस वीडियो में बात करेंगे Nifty50 नहीं पूरे बाजार के ऊपर, क्योंकि आज जिस तरीके से बाजार में गिरावट फिर देखने को मिली है, फिर क्यों? बिकॉज लगातार गिरावट ही हमको देखने को मिल रही है। तेज़ी जो थी वो कब हुई थी, अब ये ऐसा लगता है कि बहुत समय हो गया, बट ज़रूर मैं बाज़ार जिस तरीके से गिर रहा है ये अपने आप में काफ़ी शॉकिंग है, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि ऐसी गिरावट के बारे में किसी ने सोचा नहीं था। ऐसा नहीं था कि ग्लोबल इक्विट जो ग्लोबल इवेंट्स है बेसिकली इतने जल्दी टर्न आउट होंगे, किसी को कुछ नहीं पता था। क्योंकि अभी भी अगर आप गिरावट देखेंगे जितनी तेज़ी से हो रही है, जिस इंटेंसिटी से हो रही है, इसके पीछे का कारण पता लगाना अभी भी अपने आप में एक अलग सी प्रॉब्लम बना हुआ है। क्यों अलग सा प्रॉब्लम मैं कह रहा हूँ? बिकॉज किसी को नहीं पता है कि कोई वो एग्जैक्ट पॉइंट क्या है जिसके कारण बाजार गिर रहा है। आज दोस्तों निफ्टी 264.90 पॉइंट्स नीचे बंद होता है, 1.39% की आज गिरावट देखने को मिलती है। और जो गिरावट थी वो अपने आप में काफ़ी तेज़ थी, मतलब इस प्रकार की गिरावट आप कह सकते हैं कि एक्सपेक्टेड तो कह सकते हैं कि चलिए थोड़ी बहुत थी, क्योंकि शुरुआत S D X, sorry gift Nifty की खराब ही हुई थी और वो एक्सपेक्टेड भी था क्योंकि जो अमेरिका में सेशन था वो अपने आप में सब कुछ बता रहा था। बट ओवरऑल जो इंपॉर्टेंट चीज़ है आज ये था कि दोस्तों क्योंकि आज एक्सपायरी है तो एक्सपायरी के बाद थोड़ी बहुत रिकवरी देखने को मिलेगी आखिरी के आधे एक घंटे के अंदर, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ। आज का आप चार्ट देख सकते हैं और चार्ट में ऐसा कहीं नहीं दिखेगा आपको कि थोड़ी बहुत भी रिकवरी का अटेम्प्ट हुआ है। थोड़ा बहुत ऊपर जाता था उसके बाद और नीचे जाता हुआ बाजार देखने को मिला। बल्कि अपने दिन के लोस पर अगर मैं कहता हूँ बंद हुआ है तो वो बिल्कुल बात सच है। आज लग रहा था कि 18,900 की तरफ निफ्टी वापस बढ़ेगा, बट एग्जैक्टली ऐसा नहीं हुआ और बाजार और गिरावट में बंद हुआ। गिरावट आज चौतरफा थी, लेकिन दोस्तों जो नोट करने वाली पॉइंट है वो है आज का Nifty small cap, Nifty mid cap. Small cap index और मिड कैप इंडेक्स के अंदर आज आपने एक रिकवरी देखी। शुरुआत होती है तो डेफिनेटली गिरावट से, लेकिन उसके बाद दोस्तों जो बाजार है उसमें बाजार तो रिकवर नहीं किया, बट बेसिकली आज स्मॉल कैप रिकवर कर गया, मिड कैप रिकवर कर गया और वहाँ पर हमने क्या देखा फिर से दोस्तों ओवरऑल तेज़ी तो नहीं देखी, ऑलमोस्ट 0.34% नीचे बंद होता है स्मॉल कैप इंडेक्स, लेकिन स्टिल आप साफ साफ ग्राफ से एक बात नोटिस कर सकते हैं कि रिकवरी तो अटेम्प्ट हुई है, ये रिकवरी तो हमको देखने को मिली जो बाजार फिर से ओवरऑल स्मॉल कैप इंडेक्स वापस से रिकवर होता हुआ देखने को मिला। एंड यहाँ पर थोड़ी बहुत हमको जो गिरावट थी वो बचती हुई नजर आई ज़रूर, लेकिन स्टिल रिकवरी काफ़ी बढ़िया थी। और साफ साफ आप देख सकते हैं जो छोटा चार्ट दिख रहा होगा ये यहाँ से रिकवरी जो है वो डेफिनेटली काफ़ी बढ़िया आई। तो ऐसा नहीं है कि आज पूरी चौतरफा भारी बिकवाली थी, आज ज़रूर निफ्टी गिरा है, निफ्टी बैंक गिरा है, लेकिन स्मॉल कैप और मिड कैप जहाँ पर पिटाई काफ़ी ज़ोरों से हुई थी वहाँ पर दोस्तों आज हमको रिकवरी तब भी अटेम्प्ट होती हुई देखने को मिली है। ज़रूर ग्रीन निशान में बंद नहीं हो पाए, बट स्टिल रिकवरी हुई है, ये अपने आप में क्लियर कट पॉइंट है।
लेकिन सबके दिमाग में एक ही क्वेश्चन है कि गिरावट हो क्यों रही है? तो उसका एक सिंपल कारण जो मुझे लगता है कि जिस पे बाजार रिएक्शन दे रहा है वो है दोस्तों यूएस के टेन ईयर ट्रेजरी नोट फिर से पाँच परसेंट के काफ़ी नज़दीक है। काफ़ी नज़दीक क्या हम कह सकते हैं कि पाँच परसेंट आज आ भी जाए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। Four point nine seven seven पे अभी four point nine seven seven percent पे अभी यूएस का ten year treasury note trade कर रहा है। एंड इसका मतलब ये है कि बिल्कुल पाँच परसेंट के नज़दीक है। और जो शुरुआत हुई थी उसके बाद से लगातार दोस्तों हमको एक बढ़ोतरी देखने को मिल रही है लगातार इस बॉन्ड यील्ड के अंदर, पाँच परसेंट के लगभग पहुँचने वाली है। इस, इसका आप चार्ट देख सकते हैं साफ साफ। चार्ट में आपको एक चीज़ दिखेगी कि पहले एक बढ़िया हमको तेज़ी देखने को मिली थी, बॉन्ड यील्ड बढ़ती हुई देखने को मिली, बट उसके बाद बॉन्ड यील्ड कल थोड़ी सी नीचे आई और अब फिर से दोस्तों बॉन्ड यील्ड ऊपर जाती हुई नजर आ रही है। तो मेरे हिसाब से देखिए बाजार के लिए यही पॉइंट है। अब देखिए four point nine eight percent हो गया, तो बाजार के लिए मेरे हिसाब से यही पॉइंट है कि यूएस के टेन ईयर ट्रेजरी नोट का बढ़ना सीधा सीधा ये है कि दोस्तों इक्विटी से पैसा निकलेगा और सेफ हेवन या फिर आप कह लीजिए गोल्ड, सिल्वर, बॉन्ड्स, इन सब के अंदर पैसा बेसिकली जाता हुआ नजर आएगा। जहाँ पर भी दोस्तों बेट से, सेफ है, जहाँ पर रिस्क कम है, वहाँ पर पैसा जाएगा, क्योंकि इक्विटी में गिरावट इसका सीधा सीधा हम कह सकते हैं बॉन्ड डील्स का बढ़ना इक्विटी में गिरावट का संकेत होता है, जो एग्जैक्टली आई थिंक हो भी रहा है। क्योंकि इसके अलावा कोई एग्जैक्ट रीज़न भी नहीं है ना। अगर आप आज ब्रेंट क्रूड को देखेंगे, कच्चे तेल को, वो ऑलमोस्ट 1.62% नीचे ट्रेड कर रहा है 88.67 डॉलर पे। यहाँ पर कोई तेज़ी नहीं है, यहाँ पर कोई बढ़ोतरी नहीं है, बट गिरावट हो रही है हमारे बाज़ार के अंदर। तो मेरे हिसाब से जो रिसेशन का डर है अमेरिका के अंदर, ऐसा लग रहा है कि शुरुआत में अर्ली ईयर हो सकता है जब पिछले अगला साल जब आए वहाँ पर जल्दी वहाँ पर रिसेशन हमको देखने को मिल जाए। इन्फ्लेशन जिस तरीके से ग्रो कर रहा है और आई थिंक जिस तरीके का व्यू है अभी तक फेड का, ये साफ साफ संकेत कर रहा है कि बहुत जल्द आपको अमेरिका रिसेशन में आता हुआ नज़र आ जाएगा एंड डेफिनेटली वो रिसेशन की हेडलाइन भी आती हुई नज़र आएगी। आई थिंक उसी को बाज़ार अभी डिस्काउंट करने में लगा है और इसीलिए बाज़ार में लगातार गिरावट हो रही है, राइट। बाकी जो एक और नेगेटिव पॉइंट बना हुआ है वो I think US dollar index भी है। यूएस डॉलर इंडेक्स ऑलमोस्ट 106.82 पे अभी ट्रेड कर रहा है और आई थिंक जिस तरीके से लगातार दोस्तों यूएस डॉलर इंडेक्स का बढ़ना, मतलब इसकी बढ़ोतरी हो रही है, इसकी जो मजबूती हो रही है, ये भी एक बहुत बड़ा कारण है कि दोस्तों हमारा बाज़ार अभी इस तरीके से गिर रहा है। देखिए हमेशा याद रखिए कि ये सारे पैरामीटर्स डेफिनेटली कॉन्स्टिट्यूट करते हैं हमारे बाज़ार में गिरावट, हमारे नहीं पूरे ग्लोबल इक्विटी मार्केट्स जिस तरीके से फॉल कर रहे हैं। कल अमेरिका में आपने सेशन देखा, जो कल अमेरिका में सेशन था वो ऑलमोस्ट 0.32% का फॉल था, राइट। कल अमेरिका में डाउ जोन्स 105 अंक गिरा। वहीं नेस्डेक में जो गिरावट थी वो तो इतनी ज़्यादा हावी थी, ऑलमोस्ट 318 अंक दोस्तों कल नेस्डेक गिरता हुआ नजर आया 12,821 पर, ऑलमोस्ट 2.43% एक दिन के अंदर दोस्तों नेस्डेक गिरा है। तो कल जिस तरीके से अमेरिका के बाज़ार भी गिरे, ये बात साफ है कि देखिए बाज़ार को डर है कि किस तरीके से अब बाज़ार रिसेशन की तरफ बढ़ता जा रहा है। और एक डर ये भी है कि जो रेट पॉज का सिलसिला चालू हुआ था, जो लग रहा था कि अब रेट हाइक्स नहीं होंगी और अब रेट पॉज के बाद जो अगला स्टेप होगा वो होगा कट का, वो आई थिंक अब दूर हो चुका है। और कट से ज़्यादा अब हो क्या रहा है कि फिर से दोस्तों होगा क्या, बेसिकली हाइक होना चालू होगी, फिर से दोस्तों यहाँ पर रेट जो है वो बेसिकली बढ़ती हुई नजर आएगी। और आई थिंक ये एक सबसे बड़ा डर है जो बाज़ार को अभी नीचे खींच रहा है कि जो लग रहा था कि इन्फ्लेशन को बीट कर देंगे, इन्फ्लेशन को हरा देंगे, वो नहीं हुआ, बल्कि इसका ऑपोजिट हो गया। और रेट पॉज करने से इकोनॉमी में जो सुधार आना चाहिए था वो आया ही नहीं, बल्कि इकोनॉमी जो बिल एक्मैन ने कहा कि और तेज़ी से स्लो होती गई। तो आई थिंक इसका एक बहुत बड़ा असर बाज़ार पे अब पड़ रहा है, क्योंकि बाज़ार ने पहले जो समझा उसका विपरीत हो गया। और जब दोस्तों बाज़ार गलत होता है तो आई थिंक उसका रिएक्शन डेफिनेटली देखने को मिलता है। ज़रूर दोस्तों जो ग्लोबल इक्विटी इवेंट्स है वो अभी भी काफ़ी नेगेटिव है, अभी भी ऐसा नहीं हमको पता चल पा रहा है ग्लोबली इवेंट्स में, भले वो वॉर को लेकर हम बात करें कि इसराइल और हमास का ये युद्ध कब खत्म होगा। यहाँ तक कि ऐसा लग रहा है कि ये और इंटेंसिफाई हो रहा है। आप देख सकते हैं बयान कैसे निकल कर आ रहे हैं। आज एक बयान निकल के आया है, Israel mounts new sortie into Gaza hints there may be several invasions. मतलब ये माना जा रहा है कि काफ़ी ज़्यादा घुसपैठ होती हुई नज़र आ रही है गाज़ा के अलावा भी जो दूसरे देश है बेसिकली जो इनके आसपास है, भले वो लेबनान हो भले वो सीरिया हो। और जिस तरीके से दोस्तों इसराइल भी अटैक कर रहा है सीरिया के ऊपर, जिस तरीके से बॉम्बार्डिंग हुई है वहाँ पर भी, मेरे हिसाब से ये जो वॉर है अब ये दो आ, मुल्कों या फिर हम कह सकते हैं जो एक टेररिस्ट ग्रुप एक कंट्री से हट के अब हम कह सकते हैं अरब वर्सेस इसराइल हो रहा है। और इसके अंदर हम कह सकते हैं इसराइल का साथ कौन दे रही है, इसराइल का साथ यूएस दे रही है, यूरोपियन कंट्रीज़ दे रही है, जिसमें भले आप देखेंगे तो ब्रिटेन, फ्रांस, इन दोनों के जो इम्पोर्टेंट पर्सन है यानी प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट दोनों मिलकर आ चुके हैं। सो आई थिंक ये सारी चीज़ें हैं जो आई थिंक हमारे बाज़ार को ये सोचने पर मजबूर कर रही है कि आई थिंक ये डायरेक्शन किस तरफ जा रहा है। क्या अभी भी जो इंस्टेबिलिटी है ग्लोबली वो और बढ़ने वाली है, क्या इसके अंदर और जो देश है वो बेसिकली इस वॉर के अंदर कूदते हुए नजर आएंगे? आई थिंक ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा बाज़ार को परेशान कर रहा है। और यही मेरे हिसाब से एक रीज़न है जिस तरीके से हमारा बाज़ार जो है वो बेसिकली गिर रहा है, क्योंकि जब शुरू शुरू हुआ था ये वॉर तो किसी ने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना ज़्यादा ये इंटेंसिफाई होगा, इतना ज़्यादा दिनों तक चलेगा। और आई थिंक ये एक बहुत बड़ा रीज़न है कि ये जो वॉर है वो अभी तक ख़त्म नहीं हो पाया। और अब खबर तो ये भी आ रही है कि जो इसराइल है वो बेसिकली अब ग्राउंड से अटैक करना चालू करेगा, यानी उन्होंने अपनी मिलिट्री को नीचे उतार दिया है गाज़ा के अंदर, एंड अब वो वहाँ से और इस वॉर को ख़त्म करने की तरफ बेसिकली बढ़ेंगे। बट अगेन मुझे लगता है कि जब तक दोस्तों सिचुएशन नॉर्मल नहीं होगी तब तक हमारे बाज़ार के अंदर भी ये एक अनसर्टेनिटी रहेगी। अब बाज़ार कितना गिर सकता है इसका कोई भी अंदाज़ा लगाना मेरे हिसाब से कोई सही बात नहीं है।
हो सकता है कि जो आज की गिरावट थी आखिरी गिरावट थी, इसका बाज़ार यहाँ से वापस से एक डेड कैट बाउंस दिखा देगा, लेकिन डेड कैट बाउंस ही दिखाएगा इस तरह की बात है, क्योंकि जो एनालिस्ट है वही मान के चल रहे हैं कि यहाँ से हो सकता है कि 200-300 पॉइंट की रिकवरी देखने को मिले, बट एक बड़ी तेज़ी के लिए बाज़ार अभी वेट करेगा। वेट किसका करेगा कि किस तरीके से अमेरिका का मूव चल रहा है, मतलब अमेरिका किस तरफ जा रहा है, किस तरफ यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये इसराइल हमास जा रहा है। आई थिंक उसके ऊपर दोस्तों बाज़ार का वेट रहेगा। बाकी अब लेट्स सी होता क्या है। मेरे हिसाब से तो देखिए जब तक प्रॉब्लम्स रहेगी तब तक डेफिनेटली बाज़ार में इंस्टेबिलिटी रहेगी, गिरावट रहेगी, इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता है। लेकिन ये है कि हाँ, इन सब में होता क्या है कि घबराहट से ज़्यादा दोस्तों जब फियर हावी हो तब याद रखिए यही अपॉर्चुनिटी होती है। तो मेरे हिसाब से अच्छे स्टॉक्स, अच्छी कंपनीज़ के अंदर पैसा लगाइए। जो आप कंपनीज आप ढूंढ चुके थे कि हाँ इन कंपनीज़ के अंदर मुझे पैसा लगाना है, जो पहले महंगी लगती थी, होपफुली अब तो थोड़ी सी सस्ती हुई होगी, बहुत तो नहीं बट थोड़ी तो हुई होगी, तो आई थिंक उनमें पैसा डालना आप चालू करिए अगर आपको लगता है उस कंपनी के अंदर वैल्यू है। तो मेरे हिसाब से इस तरीके से आई थिंक आप इस गिरावट का फ़ायदा बेसिकली उठा सकते हैं। और मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट वाले तो इतने सोच नहीं होंगे बिकॉज उन्होंने बहुत बड़ी गिरावटें देखी है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अगर आप बाज़ार में बहुत लंबी अवधि से हैं तो काफ़ी बड़ी बड़ी गिरावटें आपने विटनेस करी होगी। बट ये है कि जो अभी अभी आए हैं, जो जिनको ज़्यादा समय नहीं हुआ, जिनको छः महीने, आठ महीने, बारह महीने हुए हैं, उनके लिए अपने आप में थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है, क्योंकि किस तरीके से डील करें ये अपने आप में एक पॉइंट रहता है। मेरा ये मानना है कि डरने वाली कोई बात नहीं है, घबराने वाली बात नहीं है। देखिए बाज़ार रोज़ नहीं गिरेगा या बाज़ार ऐसा नहीं कि ख़त्म हो जाएगा, ये चीज़ें आएंगी जाएंगी, लेकिन बाज़ार अपना चलता रहेगा, गिरावट दिखाएगा लेकिन फिर बढ़ जाएगा। तो आप बस भरोसा रखिए और अच्छे कंपनीज़ के अंदर पैसा लगाते रहिए। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.